अगर आप लोग मेरे चानल पे नए है तो मेरे चानल को सबस्क्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करना ना भोले इससे आने वाली मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगो सबसे पहले मिलेगी वीडियोज अच्छी लगें तो इसको लाइक करें और इसको शेयर भी करें असलाव अलेकुम वीवर्स आज मैं आप लोग के लिए क्रिस्पी वेजटेबल कटलेस की रेसिपी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही असान है बहुत जटपट सी रेसिपी है बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं इसको आप बच्चों को लिंज बॉक्स न्यू बनाके दे सकते हैं और इसको हाई टी भी बिंजॉई कर सकते हैं तो चली आईए हम इसके इंग्रीडियन्स नोट कर लेते हैं चार अधत मैंने आलू लिये थे मीडियम साइज की इसको बॉइल करके मैंने मैश कर लिया था मटर लिये आदा कब इसे बॉइल कर लिया है मैंने इसके लावा हमें बन गूबी चाहिए एक कब इसको मैंने बारीक कट कर लिया है गाजल ले ली थी मैंने आदा कप इसे भी मैंने बारी काट लिया है शिम्ला मर्श ले ली थी आदा कप इसे भी कट कर लिया है इसके लावा हमें एक अध़त अंडे की जरूरत होगी इसको मैंने फेट लिया था ब्रैट क्रम्स चाहिए हमें हजब जरूरत Black pepper शाइए हमें Half teaspoon Chicken इसके लिए हम सबसे पहले आलो लेंगे तो मैंने मेर्च कर लिये थी उसके तरहे सारे स्पाइसिस मैने डाल दिये हैं उसके बाद हम एक ही करके उसके अनदे सबसी और अआइट कर लेंगे अच्छा आप लोग बच्चो के लिए बनाएं तो इसमें स्पाइसिस का ख़याल रखेगा कम यह जादा आप लोग अपने साफ से इसमें आड़ कर सकते हैं मिर्चे अगर छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें कम भी डालें जादा नहीं आड़ करें मैं ज़रा बड़े बच्चों के लिए बना रही थी तो इसली मैंने मिर्चे बिल्कुल सईसे डाली है बॉल मुझे छोटा पढ़ रहा है तो मैं चेंज कर लूँगी और इसको चेंज करने के बाद मैं इसको mix कर लूँगी अच्छे साना हाथों की मदद से बस इसको अच्छे से mix कर लेंगे हम है देखिए mix हो गया है उसके उसके بعد हम esse हमें ले लेंगे हाथ में और इसकी balls बना लेंगे इस तरह से और इसको हम कबाबों का shape दे लेंगे जो cutts का shape होता है इस तरह हम शामी कबाब बनाते हैं मैं इसको wall shape दे रही हूँ थोड़ सा इसको मैंने मोटा रखा है बहुत दादा पतला नहीं रखेंगे अब इसी तरह मैं सारे cut list को ready कर लूँगी यह देखिए इस तरह से यह देखिए मैंने सारे cut list जो है वो ready कर लिये है और अब हम क्या करेंगे अंडा लेंगे और एक cut list को उठाएंगे अंडे के अंदर dip करेंगे हम उसकी बाद हम breadcrumbs लगा लेंगे इसके उपर अच्छी तरह जो वीवर्स जो अंडा यूज नहीं करते वो लोग चाहें तो मैंदे का mixture भी यूज कर सकते हैं बस breadcrumbs इसके उपर अच्छी से लगा लीजिए अच्छी से coat कर लें और मैं इसी तरह से सारे तयार कर लूँगी और मैंने एक तरफ पैन गरम कर लिया था उसके अंदर थोड़ सा oil add किया है अब cut list में उसके अंदर add कर दूँगी उसके अंदर डाल देंगे और shallow fry करेंगे इसको हम golden fry होने तक golden brown होने तक इसको fry करेंगे नीचे जब golden brown color आ जाएगा तो हम इसको पलट देंगे बहुत जल्दी fry हो जाते हैं दो से तीन मिनिट के अंदर जादा time नहीं लगता है जब golden brown color आ जाएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आप लोगो कैसी लगी और अपनी फरमाईज़ी मुझे से किया करें आप लोग क्या क्या सीखना चाहते हैं मुझे जब इस पर दोनों तरफ कलर आजाएगा तो हमारे कट्टे स्राइडी हो जाएगे बस गोल्डन प्राउन होने तक ही हमें इसको फ्राइ करना है इसको मैं निकाल लेंगे ये देखिए इसको मैंने निकाल लिया इसको इस तरह से सर्फ कर लिया था काफी दीर तक ही क्रिस्पी रहते हैं उपर से वा अंदर से सॉफ्ट होते हैं बहुत ही मज़िदार बनते हैं इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजेगा तो वीवर्स अगर आप लोगों मेरी रेसिपी अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट जरूर क्या करें शेयर भी जरूर क्या करें अपने फ्रेंड्स के साथ फैमली के साथ तो मुझे अपनी दुआ में याद रखीगा अलाहाफ़ज